एवरीवन, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कैसे आप एक ट्राइबल फेस आप बना सकते हो with help of the M-seal. ये जो एम टी सैनिटाइजर का जो डब्बे होते हैं, एम टी सैनिटाइजर का जो बॉटल्स या फिर प्लास्टिक बॉटल्स या फिर इस टाइप का कुछ प्लास्टिक कंटेनर हो, सॉस बॉटल्स हो, इसका ऊपर कैसे आप ट्राइबल फेस बनाओगे with the help of the M-seal. And you can make that and you can use those okay bottles for the planters also to plant. आपको छोटे छोटे पौधे वहाँ प्लांट कर सकते हो, हैंगिंग भी कर सकते हो, आप उसको हैंग भी कर सकते हो और इसको आप अपना बैल्कनी में भी हैंग कर सकते हो। सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पर वाइट फैब्रिक कलर में यूज़ किया हूँ। वाइट फैब्रिक कलर के एक कोटिंग में करने वाला हूँ जो टॉप पार्ट पे, जो टॉप पोर्शन पे। उसके बाद मैंने यहाँ पर विद हेल्प ऑफ द पेंसिल या फिर स्केच पेन से मैंने ट्राइबल फेस जो है मैं ड्रॉ कर लिया हूँ। Tribal face, one boy and one girl. उसके बाद ये M-seal जो वाइट M-seal मार्केट में मिलता है, मार्केट में दो टाइप का M-seal मिलता है, ब्लैक एंड वाइट। तो आप वाइट M-seal लीजिए, मैंने यहाँ पर वाइट M-seal लिया हूँ। वाइट M-seal को आप मिक्स करके उसका एक डो बना लीजिए। उसका डो बना के उसके बाद कोई कार्डबोर्ड के ऊपर रख के इस टाइप का छोटे छोटे रोल्स बनाइए, जो पतले पतले रोल्स बनाइए। आप फ्लोर के ऊपर रख के मत बनाइए क्योंकि फ्लोर काफ़ी स्लिपरी होता है, वहाँ इस टाइप का राउंड्स या फिर इस टाइप का जो डो नहीं बनता है वहाँ। देखिए छोटे छोटे स्ट्राइप्स मैंने बना लिया हूँ और इस टाइप्स को मैंने क्या करने वाला हूँ, आप फेविकॉल लगा के उसका ऊपर मैं चिपकाने वाला हूँ। आप देखिए फेविकॉल से आस्ते आस्ते इसको उसका ऊपर पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद ये नाइफ जो है, नाइफ से उसको थोड़ा सा सेप दे दीजिए और वहाँ से कटिंग कर लीजिए नाइफ से। इसी तरह से मैंने फिर से रोल बना के जो आईज, नोज़, माउथ और उनका जो ऑर्नामेंट्स हैं, मैं इसी तरह से मैं रोल को छोटे छोटे पीस काट के मैं वहाँ पर पेस्ट करने वाला हूँ। मैंने देखिए जो बॉय का फेस है, ट्राइबल बॉय फेस, मैंने उस पर M-seal पेस्ट कर चुका हूँ। अब देखिए सेम पैटर्न ये गर्ल पे भी मैंने सेम पैटर्न में फॉलो करने वाला हूँ।
आप M-seal को बहुत अच्छे से मिक्स कीजिएगा और दो फिंगर को यूज़ करते हुए आप लंबे लंबे जो है स्ट्राइप्स बना लीजिए। उसके बाद सेम पैटर्न जैसे मैंने आपको ट्राइबल फेस बॉयज़ में मैंने फॉलो किया था, सेम पैटर्न मैंने यहाँ पर भी फॉलो करने वाला हूँ। आपको फेविकॉल से इसको पेस्ट कर दीजिए। ये वीडियो देखिए, अगर कुछ मिस्टेक्स होगा वीडियोग्राफी करने में तो I am sorry for that, क्योंकि मेरे पास कोई स्टैंड फ़ोन या फिर कुछ उस टाइप का है ही नहीं, इसीलिए हो सकता है वीडियो करते समय कुछ मिस्टेक्स हो गया हो। देखिए मेरा दोनों ट्राइबल फेस रेडी हो गया और आप इसको हाफ एन आवर या फिर वन आवर आप छोड़ दीजिए ड्राई होने के लिए। आप देखिए यहाँ ऑर्नामेंट्स में यूज़ करने वाला हूँ, जो छोटे छोटे सर्कल्स में बना के रखा हूँ, इसी सर्कल्स को मैं यहाँ पेस्ट करने वाला हूँ। M-seal बहुत जल्दी हार्ड हो जाता है, हाफ एन आवर या फिर one hour, within one hour ये ड्राई अप हो जाता है। अब ये कंप्लीट ड्राई होने के बाद मैं यहाँ पर ब्लैक फैब्रिक कलर में यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने ब्रश नंबर टू यूज़ किया हूँ, जो दो नंबर ब्रश यूज़ किया हूँ। आप चाहो तो यहाँ पर ज़ीरो ब्रश भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पर फेस पे कर रहा हूँ, जहाँ M-seal किया था वहाँ पर मैं नहीं कर रहा हूँ ब्लैक कलर। अब देखिए मैंने ब्लैक कलर हो गया। अब मैं जहाँ M-seal जहाँ पेस्ट किया था उसका ऊपर मैंने वाइट कलर करने वाला हूँ, white fabric colour on top of the M-seal work. I am doing over here white fabric colour. जब वाइट फैब्रिक कलर ड्राई हो गया है फिर उसका ऊपर मैंने कलरफुल कलर यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि ट्राइबल फेस हमेशा कलरफुल होता है। तो मैं यहाँ पर neon green, neon yellow, neon pink, neon orange, red, यही कलर में यूज़ करने वाला हूँ, जो जो डार्क कलर्स होता है।
आप इस पर फ्लोरेसेंट कलर भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपका वहाँ मार्केट में अवेलेबल हो फ्लोरेसेंट कलर तो आप फ्लोरेसेंट कलर भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लगता है फ्लोरेसेंट कलर। तो मैं यहाँ पर फ्लोरेसेंट कलर यूज़ किया हूँ, सिर्फ रेड मैं नॉर्मल फैब्रिक कलर यूज़ किया हूँ यहाँ पर, बाकी मैं फ्लोरेसेंट कलर यूज़ किया हूँ। आप चाहो तो कुछ और टाइप का भी कलर कर सकते हो इसका ऊपर कि पर ये ट्राइबल आर्ट आपका हमेशा ब्राइट कलर में अच्छा लगता है। हमेशा देखिए ट्राइबल फेस पे हमेशा डार्क कलर यूज़ कीजिएगा और colour combination, light and dark colour combination use कीजिएगा, ब्राइट कलर तो अच्छा लगता है ट्राइबल फेसेस पे। देखिए मैं यहाँ पर नीचे पोर्शंस पे मैंने स्काई ब्लू कलर किया हूँ और ऑन साइड्स पे मैंने ब्लैक कलर किया हूँ और एकदम पीछे जो वॉल साइड में रहेंगे वहाँ पर मैंने कलर नहीं नहीं किया हूँ क्योंकि वो आपके पीछे साइड में रहेंगे, that will be in the back side. और इसका ऊपर मैंने वर्निश करने वाला हूँ। वर्निश करने से क्या होता है, कलर का लॉन्गजेविटी रह जाता है, कलर स्पॉइल नहीं हो जाता है और एक ग्लॉसी लुक आता है। आप भी हमेशा मतलब कीजिए वर्निश। अब देखिए मेरा ये टोटल कंप्लीट हो चुका है। मैंने वर्निश करने के बाद ट्वेंटी फोर आवर्स में ड्राई होने के लिए रख दिया था। और आप देखिए यहाँ पर मैं सॉइल को मैंने प्रिपेयर कर लिया हूँ। यहाँ पर मैंने fifty percent garden soil, thirty percent vermi compost और ट्वेंटी परसेंट मैंने यहाँ पर कोकोपीट मिक्स किया हूँ। कोकोपीट मिक्स करके देखिए मैं यहाँ पर सॉइल तैयार कर लिया और उस सॉइल को देखिए मैं डाल भी लिया हूँ। अब मैं ये प्लांटर्स को यहाँ पर प्लांट करने वाला हूँ। ये साइबेरियन ग्रास होता है, Siberian grass, it looks very good. आप साइबेरियन ग्रास की जगह में कोई और टाइप का भी इनर प्लांट्स आप यहाँ पर प्लांट कर सकते हो। तो मेरे पास ये साइबेरियन ग्रास था तो मैं वहीं से मैं थोड़ा सा लेके यहाँ पर मैं आपको प्लांट किया हूँ। अब देखिए मेरा ये दोनों पॉट्स पे मैंने प्लांट कर चुका हूँ और मैं यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहा हूँ। And this is the small balcony. देखिए छोटा सा बैल्कनी है जहाँ पर अब पहले से मैंने यहाँ पर कुछ हैंगिंग प्लांट्स वगैरह है यहाँ पर।
अब देखिए यहाँ पर पहले से मैंने नेल्स को फिक्स करके रखा हूँ यहाँ पर, और मैं यही दो एरियाज में मैंने उसको प्लांट उसको फिक्स करने वाला हूँ। And how it is looking. अगर आपको ये आइडिया अच्छे लगे हो तो प्लीज़ do like comment, आप प्लीज़ कमेंट करके बताइए आपको कैसे लगा हो। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगे please do subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। Till then bye. This type of craft items you can do and you can give as a gift also to.